अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to my kitchen Shadab evergreen. आज हमारे किचन में हम एक देसी पंजाबी नाश्ता बना रहे हैं, aloo ka parata, जो कि खाने में बहुत यम्मी होता है। तो चलिए इसका बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। हमने दो पेड़े ले लिए हैं, इसको हम खुश्की लगा के छोटी रोटी की तरह बेलेंगे। छोटी सी रोटी बनाना है इसमें। हमने आलू की stuffing भी रख ली है और थोड़ा सा ऑयल भी साइड में रख लिया है। अब इसके ऊपर हम ऑयल से ग्रीस करेंगे पूरी रोटी पे और उसके बाद हम आलू की stuffing इसमें फिल करेंगे। Stuffing जो है वो मैक्सिमम क्वांटिटी में हमें फिल करना है, because ये aloo ka parata है तो उसमें आलू का मज़ा तो मस्ट होना चाहिए। तो जितनी कैपेसिटी हम अच्छे से इसको फिल कर देंगे और कॉर्नर्स को फोल्ड करते हुए हम इसको अच्छे से कवर करेंगे। देखिए मैं जिस तरह से कवर कर रही हूँ, ऐसे फोल्ड करिए पूरी रोटी को और एक नॉट की तरह इसको लॉक करते हुए अच्छे से पेड़ा बना लीजिए। अब इसको हम ड्राई फ्लोर में कवर करके और लाइट हैंड से हम इसको रोल करेंगे, हैवी हैंड से नहीं करेंगे because ये फटने का डर रहेगा इसमें। और आलू हैं तो आलू जो है थोड़ा मॉइस्चर जो है वो रिलीज़ करते हैं, तो हम इसको दो तीन बार अच्छे से फ्लोर में हम लपेटते हुए इसको हम बेलेंगे ताकि उसका मॉइस्चर जो है वो ड्राई हो जाए। और ये जो paratha है ये नॉर्मल रोटी से थोड़ा सा थिक ही रहता है because हमने इसमें stuffing फिल करी है, that's why ये साइज़ में थोड़ा सा मोटा रहेगा। तो घबराइए मत, ये <clears throat> कच्चा नहीं रहेगा, ये आराम से बहुत अच्छे से सिक जाएगा। तो हम इसको एक रोटी की तरह बेल लेंगे। आपको जो साइज़ चाहिए आप उतना बेल लीजिए। अब ये रेडी हो गई है parata.
अब हम इसको सेकने की तैयारी करते हैं। हमने गैस पे तवा गरम कर लिया है। इस पे हम पराठे को डालेंगे और अपर सरफेस पे अच्छी तरह से कम्प्लीटली ऑयल से ग्रीस करेंगे। अब यहाँ पे आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बटर का भी कर सकते हैं। अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं तो ऑलिव ऑयल को भी यूज़ कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इसके टेस्ट में, ये वैसे ही इंशाल्लाह यमी बनेगा। तो इसको अच्छे से ग्रीस करके हम एक से दो मिनट कुक होने देते हैं। इसमें दो मिनट लगते हैं। इसकी निशानी ये है, हमें जब ऊपर बबल्स दिखने शुरू हो जाएंगे अपर सरफेस पे, तो हम इसकी साइड को फ्लिप कर देंगे और इसको लो मीडियम हीट पे पकाइए, हाई पे नहीं, अदरवाइज़ जो है वो बहुत अच्छे से सिकता नहीं है। अब हमने इसकी साइड को फ्लिप कर दिया है। अब इसके इस साइड भी हम अच्छे से ऑयल से ग्रीस करेंगे। ऑयल से ग्रीस करने से paratha जो है यमी बनता है और सिकता भी बहुत अच्छा है। तो इसको अच्छे से ग्रीस करके हम इसको रोटेट करते हुए लाइट हैंड से हम इसको कुक होने देंगे। रोटेट करने से ये paratha एक मतलब जलेगा नहीं एक साइड से, और इसमें पिंक पिंक स्पॉट आएंगे और ये बहुत अच्छे से सिकेगा, इक्वली सिकेगा चारों तरफ से। तो इसको ऐसे छोड़ना नहीं है, इसको रोटेट करते रहना है। आप इसको स्पून की हेल्प से उठा के भी देख सकते हैं कि ये कितना कुक हुआ है। बस ऐसे इसको पिंक स्पॉट आते तक अच्छे से इसको रोटेट करिए और जब ये कुक हो जाए आपको लगे तो इसकी साइड को फ्लिप कर दीजिए। देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा सिका है, पिंक पिंक स्पॉट आए। अब ये साइड जो है ये कुक हो गई है, तो हम थोड़ा सा फोर्स से स्पून को प्रेस करते हुए दूसरी साइड को सेकेंगे जब तक उस तरफ भी इसमें अच्छे से पिंक पिंक स्पॉट ना आ जाए। ये बहुत फटाफट बन जाता है और खाने में भी बहुत अच्छा होता है, भूख अच्छे से फिल हो जाती है आपकी और यमी भी होता है। दोनों साइड से इसको सेकना बहुत अच्छे से ज़रूरी है।
देखिए बैक साइड से भी बहुत अच्छे से ये सिक गया है। मैंने दिखाने के लिए आपको इसको शिफ्ट करा है। बस ये दोनों साइड से ऐसा सिक जाना चाहिए। अब हम इसको प्लेट में शिफ्ट कर रहे हैं। देखिए माशाल्लाह आलू के पराठे बन के रेडी हैं। हमने इसको चटनी और अचार के साथ सर्व करा है। आप इसको दही के साथ भी खा सकते हैं। तो आप भी मेरे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके बनाइए। और अगर आप न्यू हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस करिए ताकि मेरे नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आप तक पहुँचें। Thanks for watching, take care, bye bye.